दोस्तों, वीवो के सब ब्रांड iQOO ने पिछले दिनों अपने iQOO Z1x को 120 हर्ट्ज डिस्प्ले फीचर्स के साथ लॉन्च किया था और इस फोन में कंपनी ने Qualcomm Snapdragon 765G SoC के साथ पेश किया था। वहीं कंपनी ने अपने एक और mid range smartphone iQOO U1 को आज लॉन्च कर दिया है। लॉन्च के साथ ही इसे घरेलू मार्केट यानी कि चाइना में प्री ऑर्डर के लिए उपलब्ध करा दिया गया है। इसके साथ ही इसे चाइना मार्केट में तेईस जुलाई से सेल के लिए उपलब्ध कराया जाएगा। साथ ही इसका सीधा मुकाबला Redmi, Realme और Samsung जैसे स्मार्टफोन से देखने को मिल सकती है। दोस्तों, iQOO U1 की प्राइस की बात करें जो कि ये स्मार्टफोन दो स्टोरेज ऑप्शन में लॉन्च किए गए हैं और यहाँ पे सिक्स जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज और इसकी प्राइस बारह हज़ार रुपये देखने को मिल जाती है, जबकि एट जी बी रैम और one twenty eight G B storage इसकी प्राइस जो कि सत्रह हज़ार रुपये में लॉन्च किया गया है। साथ ही इसके थ्री कलर ऑप्शन यानी कि ब्लैक, ब्लू और व्हाइट में पेश किया गया है। इसके अलावा iQOO U1 की फीचर्स की बात करें जो कि ये स्मार्टफोन एंड्रॉयड टेन पे आधारित iQOO UI पे चलता है और इसमें 6.53 इंच की फुल एच डी प्लस का आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिल जाता है जो कि ninety two five two nine की एस्पेक्ट रेशियो से लेस है और इसकी डिस्प्ले 90.72 प्रतिशत तक के स्क्रीन टू बॉडी रेशियो के साथ आता है। साथ ही iQOO U1 में octa core Qualcomm Snapdragon 720G chipset के साथ एड्रीनो 618 जीपीयू का इस्तेमाल किया गया है। साथ में एट जीबी तक L P D D R four X RAM का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा iQOO U1 के कैमरे फीचर्स की बात करें जो कि इसके बैक में ट्रिपल कैमरे सेटअप देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा जो कि 1.79 अपर्चर के साथ आता है। इसके अलावा 2 मेगापिक्सल के दो कैमरे सेंसर देखने को मिल जाएंगे। वहीं सेल्फी कैमरे की बात करें तो यहाँ पे 2.05 अपर्चर के साथ 8 मेगापिक्सल का punch hole selfie camera setup देखने को मिल जाता है। साथ ही iQOO U1 में इनबिल्ट एक सौ अट्ठाईस जीबी के अधिकतम स्टोरेज ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। वहीं कनेक्टिविटी फीचर्स की बात करें तो इसमें dual band wifi, four G, Bluetooth, GPS, headphone jack और माइक्रो यूएसबी का पोर्ट भी शामिल है। इसके अलावा फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करें जो कि स्मार्टफोन के पावर बटन पे देखने को मिल जाएंगे। साथ ही पावर बैकअप की बात करें जो कि इस फोन में पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी और 18 वाट के चार्जिंग का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, अगर इस फोन की प्राइस को देखें तो इस हिसाब से इसकी फीचर्स काफी कमाल की देखने को मिल जाती है, लेकिन कंपनी ने इंडिया लॉन्च को लेकर इस फोन के बारे में कोई जानकारी शेयर नहीं की है। तो ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि इस फोन को जल्द से जल्द इंडिया में लॉन्च किया जाए। इसके अलावा वीडियो अच्छी लगी तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.